Hello everyone, मैं हूँ रश्पेट सिंग और आज मैं बात करने वाला हूँ हो पोनो पोनो प्रेयर के बारे में कि पैसों के प्रती आप अपने नेगटिव इमोशन्स को कैसे हील कर सकते हैं और आप अपनी जिंदिगी में जाद से जादा पैसों को कैसे आकर्शित कर सकते हैं पैसों के प्रती हो पोनो पोनो प्रेयर के बारे में जानने से पहले आपको ये समझना होगा कि हो पोनो पोनो प्रेयर क्या है और किस तरीके से ये आपके नेगटिव इमोशन्स को हील करती है जिससे कि आप अपनी जिन्दीकी में किसी भी चीज़ को आकरशित कर सकते हैं जो भी आप चाहते हैं उसको आप manifest कर सकते हैं सबसे पहले मैं आपको बदा दू कि Ho Pono Pono Prayer कोई manifestation technique या law of attraction technique नहीं है लेकिन Ho Pono Pono Prayer आपकी किसी भी problems related आपके negative emotions को heal करने में मदद करती है जिससे कि वो problem आपकी जिन्दीकी से हमेशा के लिए चली जाती है और आप अपनी इच्छा से सम्मंदित अपने wish को manifest कर पाते हैं लेकिन आज हम किसी और topic पर बात नहीं करने वाले हैं किसी और wish को manifest करने के बारे में बात नहीं करने वाले हैं आज हम केवल पैसों के बारे में बात करने वाले हैं तो मैं यहां मानने वाला हूँ कि अगर आपके पैसे कहीं फसे हुए हैं अगर आप आपने किसी को पैसे दिये हैं और वो आपको वापिस नहीं कर रहा है या फिर आपकी income नहीं बढ़ रही है, आपकी income इस्टा को चुकी है, आप job करते हैं आपका promotion नहीं हो रहा है, पैसे नहीं बढ़ रहे हैं, business में growth नहीं हो रही है या फिर कोई भी problem है आपको पैसों की, तो पैसों की problem को solve करने के लिए आपको इस hope and open prayer को हर दिन practice करना चाहिए और आप देखेंगे कि जैसे जैसे आप इसे practice करते जाएंगे पैसों के साथ आपकी relationship बहुत ही बहतर होती जाएगी और पैसों से संबंदित आपकी सारी problem solve होती चली जाएंगी तो चलिए जल्दी से जानते हैं इस technique के बारे में कि ये कैसे काम करती है ये बहुत ही simple technique है जिसको आपको 21 दिन तक practice करना है 21 दिनों के बाद आप इसका result देख सकते हैं कि ये कितनी powerful technique है तो इसके लिए आपको सुबह उटने के बाद या फिर रात में सोने से पहले जब आपका subconscious mind active रहता है तब आपको एक शान जगह पर बैटना है जहां पर आपको कोई disturb न करे आपको गहरी सांस लेनी है दो तिन बार उसके बाद पिर आपको अपने दिल पे हाथ रखना है और खुद से कहना है जब आप ये सारे statements बोलते हैं तब क्या होता है आप money के साथ अपने relationship को बहतर बना रहे हैं आप money को ये बोल रहे हैं कि जो भी problem money की वज़़े से मेरी जिंदिकी में आई है मैं उसको solve करना चाहता हूँ और मैं ये accept करता हूँ मैं इसकी 100% responsibility लेता हूँ कि ये problem मेरी वज़े से है और इसलिए मैं आपको sorry बोल रहा हूँ money को sorry बोल रहा हूँ और जल्दी से ये problem solve हो जाए I am sorry please forgive me के बाद जब आप thank you बोलते हैं thank you का मतलब होता है कि आप ये accept कर रहे हैं कि आपकी forgiveness accept हो चुकी है money ने आपकी forgiveness को accept कर लिया है और अब आपकी problem solve होने वाली है I love you money बोलकर आप ये दर्शा रहे हैं कि आप पैसो से बहुत प्यार करते हैं क्योंकि क्या होता है कि जब हमारी जिन्दिगी में कोई problem आती है चाहे वो कोई भी problem हो तो अगर पैसो की problem है तो हम पैसो से नफरत करने लगते हैं पैसो को बुरा बला कहने लगते हैं और ये सोचने लगते हैं कि ये problem हमारी जिन्दिगी में क्यों आई है किसी और की life में क्यों नहीं आई मैं ही क्यों इससे सफर कर रहा हूँ और पैसो के प्रती हमारे दिमाग में negative thoughts आने लगते हैं तो जब आप I love you money बोलते हैं तब आप पैसो के प्रती अपने relationship को बहतर बनाने पर काम करने लगते हैं और आप ये बताने लगते हैं कि आप पैसो से प्यार करते हैं तब यही same emotions, money आपके तरफ release करते हैं पैसा भी आपसे प्यार करने लगता है और पैसो से संबंदित आपकी सारी problems दिरे-दिरे करके solve होने लगती हैं ये थी basic hoponopono prayer जिसको आप हर दिन practice कर सकते हैं लेकिन अगर आप advanced healing में जाना चाते हैं अगर आप advanced hoponopono healing की मदद से जल्दी से अपनी जिंदिगी में पैसो को आकरशित करना चाते हैं या अपनी कोई भी problem को solve करना चाते हैं तो इस video के नीचे मैंने एक link दिया है जो मेरे private podsep group का link है जहाँ पर regularly मैं free hoponopono sessions के link भेजता रहता हूँ आप उस group को join कर सकते हैं और जब कभी मैं free hoponopono session करता हूँ तब आप मेरे साथ उस session को join कर सकते हैं वीडियो कैसी लगी है comment करके जरूर बताएं और आपको hoponopono से related अपनी किस problem को heal करना है मुझे comment करके जरूर बताएं मैं उस पर जरूर वीडियो बनाऊंगा उन लोगों के साथ इस वीडियो को जरूर शेर करें जिनको इसकी सक्त जरूरत है थैंक्यू सो मच मिलते हैं किसी और वीडियो में God bless you